Hey guys, how are you all? I hope you all are fine. और फिर से स्वागत है आपका इस न्यू लेसन में। तो उम्मीद है आपने Lesson-1 देख लिया होगा। अगर आपने Lesson-1 नहीं देखा है तो चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, आपको मिल जाएगा basic english grammar के कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट। Lesson-1 देखिए, उसके बाद आप Lesson-2 पे आइए। तो दोस्तों हम लोग कर रहे हैं इसमें कवर basic english grammar को, बिल्कुल जीरो लेवल से मैंने स्टार्ट किया है इसको। उम्मीद है आपको ये लेसन अच्छा लग रहा है। आज हम इस लेसन में बात करेंगे दोस्तों कैपिटल लेटर्स के बारे में। कई लोगों को मैंने देखा भी है लिखते हुए, और बोलने की खैर बात नहीं, लिखने की बात हो रही है। लोग जब लिखते हैं तो उन्हें यही नहीं पता होता कैपिटल लेटर्स कहाँ कहाँ आते हैं, कौन से वर्ड होते हैं जिन्हें हमेशा कैपिटल लिखा जाता है। तो आज इस लेसन में मैं आपको बताऊंगा कैपिटल लेटर्स के बारे में सब कुछ। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेसन है ये, क्योंकि हमारा कमिटमेंट है बिल्कुल बेसिक से ग्रामर कवर करेंगे। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई भी लूप होल छोड़ा जाए जो आप, जो आपको आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट करे, राइट। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिएगा, इससे फर्दर अगर मैं कोई और वीडियो ऐड करूंगा तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कैपिटल लेटर्स क्या होते हैं। बहुत बेसिक है, कई लोगों को पता भी हो कैपिटल लेटर्स क्या होते हैं, तो चलिए जानते हैं। ये जो दोस्तों कैपिटल लेटर्स होते हैं, इनका और भी नाम होते हैं कुछ। कैपिटल लेटर को हम लोग big letter, upper case letters या सिंपली कैपिटल भी कहते हैं। तीनों नाम याद रखिएगा। कैपिटल तो आप जानते ही हैं, इन्हें big letters, upper case letters या सिंपल कैपिटल भी कहते हैं। कोई आपको बोलते हैं राइट इन कैपिटल, वो लेटर ना बोले तो आपको कैपिटल में ही लिखना है। ये आपको दिख रहे हैं, ये सारे कैपिटल लेटर्स हैं, A to Z, these are the capital letters. यहाँ तक तो पता होता है। अब अगर हम बात करें कि इन कैपिटल लेटर्स को हम लोग यूज़ कहाँ करते हैं, तो आप ये ज़रा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि कई लोगों को पता तो है लेकिन फिर भी वो गलती कर देते हैं। सबसे पहला use, we use capital letter for the first letter of the sentence. किसी भी सेंटेंस का पहला लेटर हमेशा कैपिटल होगा। जैसे सी कम्स लेट, तो सी का जो एस होगा ये कैपिटल होगा। Dog is a faithful animal, तो ये इसका डॉग का जो डी होगा ये कैपिटल होगा। ये पहला यूज है। सेंटेंस का पहला लेटर हमेशा क्या होगा, कैपिटल होगा, राइट। दूसरा, ये रूल्स हैं ग्रामर के, याद रखिएगा, ठीक है। वी यूज ऑलवेज आई। जब भी हम दोस्तों अपनी बात करते हैं, आई की बात करते हैं, मैं की बात करते हैं, तो वो हमेशा कैपिटल लिखा जाता है। कई लोगों को ये गलती होती है, वो आई स्मॉल लिखते हैं। आई हमेशा कैपिटल लिखा जाता है जब मैं की बात हो रही होती है, मैं की। I am a doctor, I will be capital. Sunny and I are best friend, I is must be capital here. लोग कहेंगे हमने सनी का एस कैपिटल कर दिया, आई स्मॉल कर दो, नहीं, I is always capital, doesn't matter वो कहां पर आता है सेंटेंस में, हमेशा वो कैपिटल होता है, राइट। तीसरा, तीसरा है we use capital for the names of the people. किसी भी पर्सन का नेम होगा उसके लिए हम लोग कैपिटल लेटर यूज करते हैं, जैसे कि टॉम, रानी, रोहित, डोनाल्ड ट्रंप, दोनों ही कैपिटल आएगा।
डी भी कैपिटल, टी भी capital. We use capital letter for the name of the places. किसी प्लेस की बात हो रही है, जैसे ताजमहल, इंडिया, दिल्ली जू, कोविड नाइन्टीन, या किसी चीज़ की बात हो रही है, किसी डिजीज़ की बात हो रही है, तो वहाँ पर भी हम लोग कैपिटल लेटर को यूज़ करते हैं। इसके अलावा दोस्तों कैपिटल लेटर का हम लोग यूज़ करते हैं for the months of the year. जनवरी हमें बताना है, फरवरी हमें बताना है, तो किसी भी मंथ का ईयर हम जब भी बताएंगे या लिखेंगे तो वहाँ पर हम लोग कैपिटल लेटर का यूज़ करेंगे। अगर हमें किसी वीक का डे बताना है, for example Sunday, Monday, Tuesday, तो वहाँ भी हम कैपिटल लेटर यूज़ करेंगे। हॉलीडेज़ की बात होती है, वहाँ पर भी हम कैपिटल लेटर यूज़ करते हैं। और फेस्टिवल, कोई त्यौहार है, फॉर एग्जाम्पल होली, दिवाली, रक्षाबंधन, तो यहाँ पर भी हम लोग कैपिटल लेटर्स का यूज़ करते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कैपिटल लेटर कहाँ यूज़ होते हैं। बेसिक रूल्स हैं ये, और यहाँ आपको गलती नहीं करनी है लिखने में। तो ये छोटी सी एक्सरसाइज है आप लोगों के लिए। ये मैंने आपको कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं, चार सेंटेंस हैं, इसमें आपको चेक करना है और आपको मुझे कमेंट में बताना है कि कौन-कौन से सेंटेंस ऐसे हैं जहां पर कैपिटल लेटर आना चाहिए। आप कैपिटल करके बताइए उन्हें। यहाँ पर मैंने सब कुछ स्मॉल में लिखा हुआ है, आपको चेक करना है, बताना है कि कौन सा कैपिटल में आएगा। ये आपके लिए छोटी सी एक्सरसाइज है, देखते हैं कितने लोग कमेंट में करके बताते हैं। तो guys that's all about this lecture. आज मैंने बात की आपके साथ कैपिटल लेटर्स इन इंग्लिश के बारे में। ऑल्दो काफ़ी ईजी ये लेक्चर था, लेसन था, लेकिन फिर भी लोग गलती कर देते हैं, तो उम्मीद है अब आप गलती नहीं करेंगे। तो that's all about this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, लाइक किए बिना कोई नहीं जाएगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिए, शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सअप के, फेसबुक के ग्रुप पर। और दोस्तों इसके अलावा आप लोग मेरे टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, आप लोग मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक का पेज भी लाइक कर सकते हैं। मेरे द्वारा बनाई गई सारी वीडियो सब अपडेट मैं यहाँ पर देता हूँ, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दी है। So that's all about this video. Thank you so much, take care, bye bye.